दोस्तों, आज हम इस वीडियो में homeopathic medicine Hm 41 के बारे में बात करेंगे कि क्या यह Hm 41 जो homeopathic medicine है, हमारी जो मर्दानगी खत्म हो चुका है, यदि हम इस दवा को लेना शुरू करते हैं तो क्या इसे हम पुनः वापस पा सकते हैं। तो इसके बारे में विस्तार से जानने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.pramod singh आप सभी का मैं अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो दोस्तों चल करके अभी मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी टच कर लीजिए ताकि जो भी मैं स्वास्थ्य संबंधी वीडियो यूट्यूब पोर्टल पर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले। तो मैं कह रहा था Hm 41 homeopathic medicine के बारे में। तो यह जो मेडिसिन है यह पुरुषों के लिए बेड विस्तार को बढ़ाता है, यानी कि बेड पर जो अपने टाइमिंग है यदि इस मेडिसिन का प्रयोग करते हैं तो वह बिल्कुल ही बढ़ा सकते हैं। साथ ही वह अपनी जो इच्छा है बिल्कुल ही पूरी तरह से पूरी कर सकते हैं। अब हम लोग जान लेते हैं कि यह मेडिसिन किस प्रकार से हमें ऊर्जा प्रदान करता है। तो यह जीवन शक्ति और शक्ति को बढ़ावा देता है। पुरुषों में जीवन शक्ति और ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने में यह जो मेडिसिन है मदद करता है। साथ ही यदि तंत्रिका तंत्र में थकावट महसूस होता है तो भी यदि हम इस मेडिसिन का प्रयोग करते हैं तो यह जो मेडिसिन है उस थकावट को बिल्कुल ही दूर कर देता है और साथ ही शारीरिक और मानसिक जो तनाव हमें रहता है उसे भी यह कम करता है। ऊर्जा स्तरों को भी यह बहुत ही सुधार करता है। इस दवाई का मुख्य उद्देश्य शारीरिक ऊर्जा को बढ़ाना और यौन संबंधी समस्याओं को या फिर पुरुषों को सहन क्षमता प्रदान करना और उत्तेजना प्रदान करना ही है। साथ ही यह जो homeopathic दवाई है पुरुषों को जो सामान्य कमजोरी और दुर्बलता महसूस होती है तो वैसे लक्षणों को दूर करना है। अब हम किस स्थिति में इस मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करेंगे उसको भी हम जान लेते हैं। तो जब हम दवा का इस्तेमाल करते हैं और उस समय हमें लग रहा है कि हमें चिड़चिड़ापन या हम तनाव ठीक होने के जगह पे हमारा जो तनाव है बढ़ता जा रहा है, या सिर में दर्द होता हो, या फिर मितली जैसा उल्टी करने का मन करता हो, तो उस स्थिति में हम इस मेडिसिन को बिल्कुल ही बंद कर देंगे। अब हम लोग जान लेते हैं कि इस homeopathic medicine में कौन-कौन homeopathic medicine का प्रयोग करके इस Hm 41 homeopathic medicine को बनाया गया है। तो पहला मेडिसिन है एग्नस कास्ट। एग्नस कास्ट जो homeopathic medicine है, यह हमारे शारीरिक थकावट को और साथ ही कमजोरी से राहत दिलाता है। दूसरा मेडिसिन है एसिड फास्फोरिकम। यह जो मेडिसिन है, यदि इसका हम इस्तेमाल करते हैं तो हमें शारीरिक कमजोरी और साथ ही थकावट दूर करके ऊर्जा हमें प्रदान करना इसका काम होता है। साथ ही कोनियम मैकुलेटम का काम है कि जब हम पुरुष में चिड़चिड़ापन हो जाता है और एकाग्रता, हम अपनी जो ध्यान है एकाग्र नहीं कर पाते हैं, तो वैसी स्थिति में यदि हम इस मेडिसिन का प्रयोग करते हैं तो हमें एकाग्रता प्रदान मिलता है और साथ ही हमें शक्ति प्रदान करता है। यह कोनियम मेडिसिन है, वह भी इस मेडिसिन में मिला हुआ है। दूसरा मेडिसिन है चाइना। चाइना का उपयोग हम तब करते हैं जब हमारा जो शरीर है बिल्कुल ही दुर्बल हो चुका होता है, जब हम कोई बीमारी भुगतते, जब हम कोई बीमारी भुगतते हैं या हमारे शरीर से बहुत मात्रा में किसी कारणवश शरीर से जो खून है, ब्लड है, बाहर निकल चुका होता है और उसके वजह से आई कमजोरी के कारण जो हम या हमारा तंत्रिका तंत्र है बिल्कुल ही थका थका महसूस करता है। यदि वैसे स्थिति में हम चाइना homeopathic medicine का प्रयोग करते हैं तो हम पुनः ही अपने स्वास्थ्य को प्राप्त करते हैं। तो वो भी इस मेडिसिन में डाला हुआ है। अगला मेडिसिन है डेमियाना। डेमियाना ऐसा इंग्रेडिएंट है जो पुरुषों के जननांग क्षेत्र को स्ट्रांग और साथ ही मजबूत बनाने में मदद करता है और स्पर्म काउंट को भी बढ़ाता है। अब हम लोग सीपिया homeopathic medicine के बारे में जान लेते हैं। सीपिया मेडिसिन उस स्थिति में काम करता है जब हम या हमारा सेक्सुअल या उत्तेजना बिल्कुल ही खत्म हो चुका होता है या हमारी जो रुचि है उसमें नहीं रह जाता है, लेडीज हो या जेंट्स हो। वैसे स्थिति में यदि हम इस मेडिसिन को वैसे पुरुष या लेडीज को प्रयोग कराते हैं तो जो उनकी गई हुई उत्तेजना है पुनः वापस चला आता है। अब अगला मेडिसिन है फास्फोरस। फास्फोरस जो homeopathic medicine है, यह हमें बिल्कुल ही उत्तेजना में सुधार लाता है और हमें यह भी स्ट्रांग बनाता है। तो दोस्तों, यह रहा Hm 141 homeopathic medicine में मिश्रित कुछ homeopathic medicine. अब हमें इसकी सेवन कैसे करना है, तो इसका सेवन हम 100 एम एल पानी में 15 बूंद डाल करके दिन में 2 से 3 बार यदि कुछ समय तक सेवन करते हैं तो हम बिल्कुल ही अपनी खोई हुई क्षमता को प्राप्त कर सकते हैं। और जब हम इस मेडिसिन का सेवन कर रहे होते हैं उस समय यदि हम नशा करने के आदी हैं तो हमें परहेज करना होगा। तो यह मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव और लाभकारी साबित होता है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को homeopathic medicine Hm 41 के बारे में अच्छे से समझा पाया हूँ, बता पाया हूँ। यदि आपका कोई सवाल हो तो हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर पूछना। और अभी तक आप हमारे चैनल को subscribe नहीं किए हो तो subscribe अभी कर लो, ताकि जो भी मैं स्वास्थ्य संबंधी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले। तो दोस्तों, फिर हम एक स्वास्थ्य संबंधी वीडियो के साथ आप लोगों से मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।